नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 25 फरवरी शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान जोधपुर बीकानेर की बड़ी खबरें। यूक्रेन पर रूस के हमले का आज दूसरा दिन है। आज रूस की तरफ से हमलों की इंटेंसिटी काफ़ी बढ़ गई है। सुबह से यूक्रेन की राजधानी कीव में सात बड़े धमाके सुने गए हैं। शहर में एक के बाद एक मिसाइलों से हमले हो रहे हैं। लोग घरों में दुबके हुए हैं। खाने पीने से लेकर ज़रूरत की और सभी चीज़ों की कमी के बावजूद लोग घरों से नहीं निकल रहे हैं। शुक्रवार सुबह ही यूक्रेनी राष्ट्रपति जेलेंस्की ने बयान भी जारी किया। रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया है। यूक्रेन की राजधानी कीव के ऊपर रूसी फाइटर प्लेन मंडरा रहे हैं। जगह जगह बमबारी हो रही है। कई भारतीय छात्र अब भी यूक्रेन में फंसे हुए हैं। छात्रों के परिजन आरोप लगा रहे हैं कि उनको वक्त रहने स्वदेश लाने का वैसा प्रयास नहीं किया गया जैसा पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के समय में होता था। हालात ये है कि दूतावास को 500 फोन करने के बावजूद भी भारतीय फंसे हुए हैं। हालांकि इस मामले में अब भारत सरकार सक्रिय हो गई है और पीएम नरेंद्र मोदी ने एक हाई लेवल मीटिंग की है। रूस की सेना द्वारा यूक्रेन पर मिसाइल से ताबड़तोड़ हमला कर दिया गया है। इस हमले से यूक्रेन पढ़ाई करने गए हजारों भारतीय बच्चों की जान संकट में आ गई है। हमले के बाद यूक्रेन को नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया गया है। इससे वहां फंसे सभी बच्चों की मदद के रास्ते बंद हो गए हैं। इसी बीच राजस्थान के मुख्यमंत्री ने भी ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी है। सीएम अशोक गहलोत ने ट्वीट कर लिखा है, मैं आशा करता हूं कि भारतीय दूतावास हंगरी और पोलैंड के वैकल्पिक रास्तों से भारतीयों को निकालने में कामयाब होगी। पिता के रिटायरमेंट के पैसे को सही जगह लगाने की बात आई। फाइनेंस कंपनी संचालक ने कहा कि कंपनी में लगा दो, तीन साल में अच्छा मुनाफा मिल जाएगा। कंपनी में पैसा लगाया और तीन साल इंतजार किया तो पता चला मुनाफा तो दूर, मूल में भी डूबता दिख रहा है। ऊपर से झूठा मुकदमा और दर्ज करा दिया गया। पूरा घटनाक्रम मानसरोवर थाने में दर्ज कराया गया है। पीड़ित पक्ष की ओर से पुलिस ने बताया कि अवधेश कुमार रजत पथ निवासी ने मुकदमा दर्ज कराया है रजत पथ के मनोज, शालू और आशा के खिलाफ। कोटा स्थित वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय का चौदहवां दीक्षांत समारोह गुरुवार को विश्वविद्यालय के गांधी भवन में ऑनलाइन मोड पर आयोजित हुआ। दीक्षांत भाषण में डीआरडीओ के chairman doctor G Satish Reddy ने कहा कि अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग शिक्षा में करना जरूरी हो गया है। देश के कई विश्वविद्यालय अब डिफेंस तकनीक पर पाठ्यक्रम चला रहे हैं और आने वाले दिनों में इसके अच्छे परिणाम मिलेंगे। यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध के बाद कीव में इंडियन स्टूडेंट खौफ के साए में रह रहे हैं। एटीएम से लेकर सुपरमार्केट तक में सभी जगह लंबी लंबी लाइन लगी है। वहीं गुरुवार रात में एक के बाद एक कीव में कई धमाके हुए। फिलहाल इंडियन स्टूडेंट वहां सुरक्षित बताए जा रहे हैं। अब सारी उम्मीद एम्बेसी पर टिकी है। स्टूडेंट का कहना है कि उन्हें भरोसा है कि एम्बेसी जल्द ही उनका रेस्क्यू करेगी। अभी वे सुरक्षित हैं और दूसरी बिल्डिंग के बंकर में शिफ्ट किया गया है। जोधपुर शहर में बीते कुछ दिनों से लगातार तापमान में बढ़ोतरी दर्ज होने के साथ लोगों को गर्मी का एहसास होने लगा है। यहां अब दिन के साथ रात को भी पसीने छूटने लग गए हैं। ऐसे में अब गर्मी से बचने के लिए पंखे चलने शुरू हो गए हैं। शहरवासियों ने गर्म कपड़े पहनना बंद कर दिया है। मौसम विभाग के अनुसार अगले कुछ दिनों तक मौसम शुष्क बना रहने के चलते तापमान में और बढ़ोतरी दर्ज की जा सकती है।
कोरोना के चलते पिछले दो साल से प्रदेश के सरकारी स्कूल्स में बंद मिड डे मील एक बार फिर से शुरू होने वाला है। अगले महीने 9 मार्च से सभी सरकारी स्कूल्स में बच्चों को दोपहर का भोजन मिलेगा। बच्चों के भोजन की समय समय पर लेबोरेटरी चेकिंग होगी। अतिरिक्त मुख्य सचिव पीके गोयल की ओर से जारी निर्देशों के मुताबिक भोजन की जांच एनएबीएल प्रयोगशाला में की जाएगी। ये जांच हर रोज नहीं करके कुछ दिनों के अंतराल में करानी होगी। लेबोरेटरी जांच नहीं कराने पर संबंधित कार्मिकों के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। जोधपुर जिले की फलौदी पुलिस ने चोरी की बाइक सहित दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक अनिल कयाल ने बताया कि पाली जिले में इंदिरा कॉलोनी के जवाहर नाथ कालबेलिया और नागौर जिले के पाचौड़ी के टीकू नाथ को गिरफ्तार किया गया है। उनसे चोरी की अन्य वारदातों के बारे में गहन पूछताछ की जा रही है। बीकानेर नगर निगम में जन्म, मृत्यु और विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र नहीं बन रहे हैं। पिछले पाँच दिनों से इन प्रमाण पत्र को जारी करने वाली वेब पोर्टल पहचान में चल रही तकनीकी समस्या के कारण आवेदकों को प्रमाण पत्र नहीं मिल पा रहे हैं। पंजीयन प्रमाण पत्रों के लिए रोज सैकड़ों आवेदक पहुंच रहे हैं, लेकिन प्रमाण पत्र नहीं मिलने से निराश होकर लौट रहे हैं। जन्म, मृत्यु और विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र कब से सुचारू रूप से मिलने शुरू हो जाएंगे, इसको लेकर संबंधित अधिकारी भी कुछ कहने से बच रहे हैं। जोधपुर के पुलिस कमिश्नर नवज्योति गोगोई के निर्देश पर स्पेशल टीम सीएसटी प्रभारी प्रकाश राम के नेतृत्व में प्रतापनगर थाना सदर स्थित धब्बू बस्ती में चल रहे अवैध जुआ घर व गुब्बा खेलने वालों पर कार्यवाही को अंजाम दिया गया। सीएसटी टीम के करीब एक दर्जन जवानों ने कार्यवाही कर मौके से अड़तालीस हजार पाँच सौ पचास रुपये, तीस मोबाइल फोन, अठारह जोड़ी ताश के पत्ते, पाँच कैलकुलेटर, एक साइन बोर्ड और पैंतीस व्यक्तियों को हिरासत में लिया। रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध के बीच बीकानेर के रहवासियों के माथे पर भी चिंता की लकीरें गहरा रही हैं। दरअसल यूक्रेन में जंग के हालात के बीच फंसे भारतीय छात्रों में बीकानेर जिले के छात्र भी शामिल हैं। यहाँ के छात्र यूक्रेन के खार्किव में मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं। वैसे संभाग के कई छात्रों की यूक्रेन में मौजूद होने की खबर है। युद्ध के दौरान रूस की ओर से किए जा रहे हमलों से खुद को सुरक्षित रखने के लिए छात्र अपने हॉस्टल को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर चले गए हैं। जोधपुर के जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने बेरी गंगा वन क्षेत्र में बनने वाले पद्मश्री कैलाश सांखला स्मृति वन क्षेत्र व मंडोर उद्यान के विकास कार्यों का अवलोकन किया। जिला कलेक्टर ने पीडब्ल्यूडी के अधिशासी अभियंता राकेश माथुर को मंडोर उद्यान के विकास के लिए करवाए जा रहे कार्यों को मार्च तक पूर्ण करने के निर्देश दिए। आरएलपी संयोजक व नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्वीट कर कहा कि संकट के साय में यूक्रेन में रह रहे राजस्थान सहित देश के छात्रों और नागरिकों को सरकार के स्तर पर निःशुल्क लाने की जरूरत थी, मगर विमान कंपनी एयर इंडिया ने दोगुना किराया वसूल किया है, जो किसी भी दृष्टि से सही नहीं है। सांसद बेनीवाल ने कहा कि संकट की घड़ी में विदेश में रह रहे भारत के छात्रों को देश की सरकार से अपेक्षाएं होती है। ऐसे में सभी को भारत लाने के लिए वैकल्पिक व्यवस्था करने की जरूरत है।
भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आगामी 8 मार्च को पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे का जन्मदिन केशोरायपाटन में मनाएंगे। भारतीय जनता पार्टी के कोटा बूंदी के कार्यकर्ताओं की बैठक कुन्हाड़ी स्थित एक निजी रिसोर्ट में हुई। इसमें बड़ी संख्या में भाजपा कार्यकर्ता उपस्थित रहे। बैठक में मुख्य अतिथि पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अशोक परनामी थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।